हुआ हुआ है हुआ है हुआ है घरे लूप आए में आप सभी का सागत है अगर इससे आप दिवाली की रात को करते हैं तो अच्चु किलाव मिलते हैं आज का जो टापिक है व्यापार में बरकत के लिए यह तो त critical यह उपाये जी हाँ दोस्तो अगर आप भी अपने व्यापार में बरकत पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंते तक देखते रहें लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दू अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल घरेलू उपाए अभी तक सब्सक्राब नहीं किया तो इसे तुरन सब्सक्राब करें क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए और ऐसे उपाए लिकर आते रहते जो आपकी जीवन को सरलोसक्त में बनाने में बहुत ही कारगर साबित होते हैं तो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल घरेलू उपाए तुरन सब्सक्राब कर लें आते हैं अपने टॉपिक पर व्यापार में बरकत के लिए यह तोटका यह उपाए दिवाली की रात को व्यापारी गड़ अपने दुकान पतिस्ठान पर पूजा करते करने जाते समय इसके बाद ही मा लच्मी का पूजन करे तो व्यापार में बरकत होगी जी हाँ दोस्तों अगर आप दिवाली की रात को अपने दुकान पतिस्ठान में पूजा करने के लिए जा रहे हैं तो शुद्ध केसर मिला हुआ मीठा दही खाकर घर से निकले इसके बाद मा का पूजन करे तो व्यापार में बरकत होगी जी हाँ दोस्तों अगर आप भी ऐसा लाब करते हैं तो आपके भी व्यापार में बरकत होगी और दोस्तों ध्यान रखें अगर इस टोटके को आपने दिवाली की रात किया तो इसका अच्यूक लाब मिलेगा तो आशा करता हूँ आप भी इस लाब को अपनाएंगे इस टोटके को अपनाएंगे और लाब पाएंगे अगर आपको मेरे द्वारा दी गई है जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और दोस्तों अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटेट कोई भी सवाल या सुझाओ चल रहा हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिपकर बताना ना भूले और अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल घरेली उपाय अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे तुरंट सब्सक्राइब कर लें क्योंकि आगे भी ऐसे ही इंपॉर्टन जानकारी हैं आपके लिए हम लेकर आते रहते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक क लिए नमस्कार दोस्तों